नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, आज के रोजगार समाचार के इस वीडियो में कई अहम खबरें हैं, लेकिन सबसे पहले हम PCS 2021 की बात करते हैं। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी खबर आपके लिए है कि 138 पद बढ़ गए हैं और उसमें भी सबसे बड़ी बात है कि डिप्टी कलेक्टर के जो जीरो पद थे, कोई अधियाचन नहीं मिला था वहाँ से, तो अब बावन पद कलेक्टर के यहाँ पे, डिप्टी कलेक्टर के यहाँ पे जुड़ गए हैं। एसडीएम बनने का सपना पूरा होगा। अब ये भर्ती 538 पदों पर होगी, पहले 400 पदों पर हो रही थी और करीब सात लाख लोग इस पर आवेदन किए हुए हैं। तो अब जो दावेदारी आ रही है एक पद पर, वो बारह सौ पचासी छात्रों की आ रही है। और जो पद हैं इसमें, उसके बारे में आपको बता दें, डिप्टी कलेक्टर के बत्तीस पद हैं, डिप्टी एसपी के सोलह पद हैं, प्राचार्य जीआईसी के दो सौ बानवे पद हैं, अधि आबकारी निरीक्षक के चौवालीस पद हैं, बीडीओ के उनतालीस पद हैं, एआरटीओ के तीन, डीपीआरओ के चार, सहायक आयुक्त नगर आयुक्त के दस, अधीक्षक कारागार के नौ, उप निबंधक के पाँच, सहायक नियंत्रक विधिक माप विज्ञान ग्रेड वन का एक पद इसमें शामिल है। इसके अन, इसके बाद जो अन्य पद हैं वो एक एक दो दो पद यहाँ पर दिए गए हैं। तो सब मिलाकर पदों की संख्या 538 हो गई है। PCS 2021 के छात्रों को बड़ी राहत मिली है, जिससे अब उनके तैयारी करने के उद्देश्य को एक नया आ, नया बल मिला है, जिससे अब वो तैयारी अच्छी तरह से कर पाएंगे। क्योंकि एसडीएम के पद नहीं थे तो इसलिए छात्र काफ़ी परेशान थे कि PCS की परीक्षा क्लियर करने के बाद भी अगर एसडीएम बनने का मौका ना मिले, टॉप करने के बाद जो टॉपर्स होते हैं उनको भी मौका नहीं मिलता। तो ये तैयारी जो है एक हिसाब से ऐसा लगता है कि जैसे बिना किसी परिणाम के तैयारी की जा रही है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के चयन के लिए कार्रवाई शुरू हो चुकी है। जो मौजूदा अध्यक्ष हैं यहाँ पर वो आईएएस अधिकारी हैं, अवकाश प्राप्त आईएएस अधिकारी प्रभात कुमार, और इनका कार्यकाल जो है अप्रैल में समाप्त हो जाएगा। आयोग का जो नियम है कि छः वर्ष का कार्यकाल होता है या फिर बासठ साल की उम्र तक का होता है, तो इनके बासठ साल की उम्र इनकी पूरी हो रही है छः अप्रैल को। क्योंकि ये रिटायर्ड आईएएस अधिकारी हैं, साठ वर्ष की उम्र में ये रिटायर्ड हुए थे, उसके बाद ही इन्होंने ज्वाइन किया था। तो अगले अपने दो साल के कार्यकाल में इन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की गाड़ी जो पटरी से उतर चुकी थी उसको ये पटरी पर लेकर आए हैं और धड़ाधड़ पुरानी वैकेंसीज के रिजल्ट जारी किए हैं और PCS की कई परीक्षाओं को जल्दी जल्दी करवा के जो है उसका जो सत्र चल रहा था, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल लेट चल रहा था, उसको ये पटरी पर लेकर आए। 2021 की परीक्षा का परिणाम 2021 में ही जारी करने की पूरी उम्मीद है। तो ऐसे में कोई कोई ऐसे अधिकारी आना चाहेंगे यहाँ पे, शासन उनको लाना चाहेगा ऐसे अधिकारी को जिसका कार्यकाल लंबा हो, क्योंकि सरकार का कार्यकाल भी केवल एक साल बचा हुआ है।
जो छात्र चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाते हैं, जिससे उनको सभी तरह की अपडेट मिलती रहे। और ये हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है जिस पर ये कोर्सेज चल रहे हैं। TGT, PGT, जीआईसी प्रवक्ता गणित का कोर्स चल रहा है, जूनियर शिक्षक भर्ती के लिए सामाजिक विज्ञान SST का कोर्स चल रहा है जिसमें आकांक्षा तिवारी मैम पढ़ा रही हैं। सी टेट का यहाँ पे मॉक टेस्ट आपको मिलेगा और मॉक टेस्ट आपको एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के सामान्य अध्ययन के 40 प्रश्न आपको डेली मिलेंगे। ये एक मॉक टेस्ट है, ऑनलाइन टेस्ट है, इसको करके आप जीके की तैयारी पूरी तरह से कर सकते हैं। सामान्य हिंदी यहाँ पे मिल जाएगी आपको और कला का भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पेपर। इसके साथ साथ है संगीत संगीत की तैयारी भी हमारे यहाँ से करवाई जाती है। TGT, PGT, म्यूजिक की क्लास भी है, इंग्लिश की क्लास भी है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती की गणित और विज्ञान की भी क्लास डेली ऑनलाइन चलती है। हमारे यहाँ पे संगीत की क्लास भी चल रही है और यूपी ट्रिपल एस सी के लिए डेली क्विज है, एसएससी जेई के लिए कोर्स है यहाँ पे और अंग्रेजी विषय का कोर्स है ही आपके लिए जीआईसी प्रवक्ता भर्ती के लिए, TGT, PGT के लिए। अगर आपको इनमें से किसी भी कोर्स में प्रवेश लेना है तो हमारा नंबर याद रखिए 829 922 6960 पे आपको एंट्री लिखनी है और किस कोर्स में आपको प्रवेश चाहिए वो लिखना है। जूनियर शिक्षक भर्ती का आप ये देख सकते हैं कि जो टेस्ट चल रहा है उसमें किस तरह से नंबर आ रहे हैं। 40 प्रश्न का एक टेस्ट डेली होता है लाइव, उनतालीस नंबर आ गए हैं। रमेश वर्मा जी के 23, रजनीश के 22, मोती के 21। तो इस तरह से नंबर आ रहा है। आप डेली अपने 40 क्वेश्चन को सॉल्व करके जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती के सामान्य ज्ञान के 50 प्रश्नों की तैयारी बड़े आराम से कर सकते हैं। व्यायाम प्रशिक्षक और युवा कल्याण अधिकारी के 90 पद खाली रह जाएंगे। शारीरिक पात्रता के कठिन मानक की वजह से 728 पदों के सापेक्ष 638 ही हुए क्वालिफाई। व्यायाम प्रशिक्षक के लिए 10 और युवा कल्याण अधिकारी के लिए 3 गुना अभ्यर्थियों को मौका मिला था। तो इतने ज़्यादा अधिकारियों, इतने ज़्यादा अभ्यर्थियों को मौका मिलने के बाद भी पद खाली रह जा रहे हैं, 90 पद खाली रह रहे हैं। एक खुशखबरी है कर्मचारियों के लिए, लिखा है कि महंगाई भत्ते की रुकी 3 किस्तों का भुगतान जल्द किया जाएगा। यानी कि जो महंगाई भत्ता आपका फ्रीज कर दिया गया था उसको चालू कर दिया जाएगा और आपका डीए की जो नई दर है उसी हिसाब से आपको पेमेंट मिलना शुरू हो जाएगा। यह राज्यसभा का एक लेटर देख सकते हैं जहां पर एक क्वेरी की गई थी फ्रीजिंग ऑफ डीए, डीए को जो रोका गया है उसके बारे में पूछा गया था यहाँ पे। तो यहाँ पे जो जवाब, लिखित जवाब दिया है मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस ने जो जवाब दिया है, इसमें क्वेश्चन जो पूछे गए थे कि freezing of DA to central government employees pensioners till July 21 has subjected them to undue undue hardship? If so, the reason for not restoring DA to central government employees and pensioners before July 2021. Whether central government employees and pensioners are not entitled to three installment of DA, and if so, whether government would also release these installments, and if not, reason therefore. ये क्वेश्चंस पूछे गए थे, इसका आंसर देखिए यहाँ पे दिया गया है। श्री अनुराग ठाकुर ने इसका आंसर दिया है, जो कि फाइनेंस मिनिस्टर है। A and B in view of the crisis arising out of COVID-19 pandemic, the government has decided to freeze these installments of DA and dearness relief to central government employees and pensioners due to एक एक दो हज़ार बीस, एक सात दो हज़ार बीस, एक एक दो हज़ार इक्कीस। The amount thirty seven thousand five hundred thirty point zero eight crore saved on the account will help to tide over the economic impact of COVID nineteen. तो कोविड नाइन्टीन की महामारी से बचाव के लिए जो भारत की इकोनॉमिक व्यवस्था है उसमें सैंतीस हज़ार पाँच सौ तीस दशमलव जीरो आठ करोड़ रुपए का सरकार को फ़ायदा हुआ है कर्मचारियों को डीए वृद्धि रोकने से। डीए को फ्रीज कर दिया गया था पिछले डेढ़ साल से। डीए महंगाई भत्ता जो है, जो बढ़ती है छः महीने पे किस्त, वो कर्मचारियों को नहीं मिल रही थी। उससे सरकार को सैंतीस हज़ार पाँच सौ तीस करोड़ रुपए का फ़ायदा हुआ है। और अब जून से इसको फिर से शुरू किया जाएगा। एक जुलाई 2021 से डीए जो है फिर से शुरू किया जाएगा और ये डीए एक जुलाई 2007 को जितना होगा उसी हिसाब से पेमेंट होगा। और ये जो पैसा गवर्नमेंट ने इकट्ठा किया है ये गवर्नमेंट के खाते में ही रहेगा, ये कर्मचारियों को नहीं मिलेगा। RBI reserve bank of India में वैकेंसी है ऑफिस असिस्टेंट अटेंडेंट की, कुल 841 पद है, 25 वर्ष की आयु होनी चाहिए और ऑनलाइन परीक्षा होगी, उसके बाद चयन किया जाएगा। सैलरी छब्बीस हज़ार पाँच सौ आठ है, दसवीं पास, अंडर ग्रेजुएट हुआ अन्य निर्धारित पात्रताएं हैं, यानी कि अगर आप ग्रेजुएट नहीं हैं फिर भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा की तिथि 9 और 10 अप्रैल 2021 है। तो अगर आपने अभी तक आवेदन नहीं किया है तो आवेदन कर दीजिए। 15 मार्च इसकी लास्ट डेट है। R B I dot O R G dot in पर जाकर आपको आवेदन करना है। Assistant professor की भर्ती में अभ्यर्थियों को सहूलियत मिली है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने विज्ञापन संख्या 50 के तहत Assistant professor के 2003 पद की भर्ती निकाली है।
और इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन 25 फरवरी से लिए जा रहे हैं। आयोग ने निजी कॉलेजों व विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर करने वाले अभ्यर्थियों को सहूलियत देते हुए उन्हें रेगुलर का कॉलम भरने की छूट दी है। प्राइवेट कॉलम न होने के कारण आवेदकों में असमंजस की स्थिति थी, उसे आयोग ने मंगलवार को दूर कर दिया, क्योंकि केवल रेगुलर कॉलम था, प्राइवेट कॉलम था ही नहीं, और बहुत से छात्र रेगुलर कॉलम में ही भर दिए थे तो उनका तो मान्य होगा ही। इसमें लिख दिया गया है कि उनका भी मान्य होगा। और 27 मार्च तक आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तारीख है, 26 मार्च तक पंजीकरण कराया जा सकता है। LT grade शिक्षक भर्ती की खबर है यहाँ पे। ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए जल्द पोर्टल खुलेगा। माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने लखनऊ पहुँचे अभ्यर्थियों को आश्वासन दिया है। लखनऊ कौन से अभ्यर्थी पहुँचे हुए हैं? मोर्चा की टीम पहुँची हुई है, जिसकी खबर मैं लगातार आपको दे रहा हूँ। विकी खान जी अपनी टीम के साथ वहाँ पर पहुँचे हुए हैं। LT grade हिंदी व सामाजिक विज्ञान विषय के तकरीबन ढाई हज़ार अभ्यर्थियों की नियुक्ति फंसी हुई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग माह भर पहले इन चयनितों की फाइलें शिक्षा निदेशालय को भेज चुका है। प्रतियोगी मोर्चा के पदाधिकारियों ने लखनऊ जाकर माध्यमिक शिक्षा निदेशक विजय विनय कुमार पांडे को समस्या बताई तो उन्होंने आश्वासन दिया कि ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए पोर्टल जल्द ही खोल दिया जाएगा। पदाधिकारियों ने बुधवार को deputy CM doctor Dinesh Sharma से मिलने का समय मांगा है और आयोग ने हिंदी विषय पुरुष व महिला की चयनित अभ्यर् चयनित अभ्यर्थियों की फाइल एक और दो फरवरी को शिक्षा निदेशालय प्रयागराज को भेज दी। इसके बाद छः फरवरी को सामाजिक विज्ञान पुरुष वर्ग की और महिला वर्ग की फाइलें भी भेज दी गई हैं। तो अब इनकी केवल ज्वाइनिंग होनी है। शिक्षा निदेशालय राजकीय इंटर कॉलेजों से चयनित अभ्यर्थियों का विवरण शिक्षा निदेशालय लखनऊ भेजना है। जब तक विवरण लखनऊ नहीं भेजा जाता तब तक चयनित अभ्यर्थियों की ऑनलाइन काउंसलिंग अटकी रहेगी। तो अगले दो दिन में इस पोर्टल के खुलने की पूरी उम्मीद है। छात्र टकटकी लगाए हुए हैं कि प्रतियोगी मोर्चा के माध्यम से कोई ऐसी न्यूज़ मिले जिससे उन्हें उम्मीद जगे कि उनकी ज्वाइनिंग पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले हो सके। तो दोस्तों, ये थी अपडेट और प्रमुख खबरें आज के इस रोजगार की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट और नई खबरों के साथ। धन्यवाद।